हेलो फ्रेंड, नमस्कार, मैं हूं सुरेंद्र कुमार, आप देख रहे हैं स्मार्ट टेक्निकल चैनल। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, आप ऑनलाइन कंप्लेन मोबाइल से या लैपटॉप से किसी भी डिपार्टमेंट में कैसे करते हैं ऑनलाइन शिकायत, जैसे राशन कार्ड के लिए या ज़मीनी विवाद के लिए या कोई भी चीज़ के लिए आप सरकारी डिपार्टमेंट में कैसे ऑनलाइन कंप्लेन करते हैं, इसके बारे में आज पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक ज़रूर देखें और वीडियो को स्किप करके नहीं देखें, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। अगर आप इस चैनल पर आप नए आए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को वीडियो के नीचे में लाल कलर का जो सब्सक्राइबर बटन है उसको प्रेस कर ले और साथ में बेल आइकन का भी बटन प्रेस करें, ताकि मैं इस तरह का नए नए जो वीडियो लाता रहता हूं उसका नोटिफिकेशन आपको जल्दी पहुंचे। तो चलिए वीडियो को मैं शुरू करता हूं और आपको ऑनलाइन किस प्रकार से शिकायत करते हैं इसके बारे में हम पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो वीडियो को चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आप कोई भी ब्राउज़र को ओपन कर लीजिएगा। मैं क्रोम क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लिया हूं और उसमें सर्च में टाइप करना है, देखिए Lok Shikayat dot Bihar dot gov dot in. आपको सिंपल इतना ही सर्च करना है। अगर आप बिहार के हैं, ये यह वीडियो केवल बिहार के वासियों के लिए है, बिहार वासियों के लिए है। अगर आप अदर स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, मैं उसका भी एक अलग से वीडियो बना दूंगा। तो चलिए, ये केवल बिहार के लिए है, बिहार के वासियों के लिए कैसे कंप्लेन करते हैं ऑनलाइन। अब आपको कहीं पर जाने की ज़रूरत नहीं है। पहले लोग ब्लॉक, अनुमंडल वहाँ पर जा कर के दो चार दिन, पाँच दिन, दस दिन तक दौड़ते थे, उनका काम नहीं होता था। अगर ये वीडियो अगर शुरू से अंत तक देख लेते हैं तो आप घर बैठे कंप्लेन करके और आपका काम 99% होगा, 100% होगा। अगर आप इस प्रकार से आप कंप्लेन करना सीख जाते हैं तो आप किसी भी चीज़ के लिए शिकायत कर सकते हैं और आपका काम 100% होगा। तो चलिए, तो यही आपको गूगल सर्च में या क्रोम सर्च में आपको लिखना है Lok Shikayat dot Bihar dot gov dot in. देखिए इतना ऊपर में जो है सिंपल आपको इतना क्लिक करना है। मैं ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आप जा कर के डायरेक्ट इस वेबसाइट पर आ सकते हैं। तो इसको क्या करना है, इसको सिंपली सर्च करना है। चलिए, सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है बिहार लोक शिकायत निवारण अधिकार अधिनियम, बिहार प्रशासनिक सुधार मिशन सोसाइटी, सामान्य प्रशासन विभाग, बिहार। आप देखिए ये जो है एक टोल फ्री नंबर है, आप इस पर भी कॉल करके ये नंबर पर आप शिकायत अपना दर्ज करवा सकते हैं। ठीक है, ये नंबर पर अगर आपको नहीं करने आता है तो जैसे ऑनलाइन शिकायत आपको नहीं करने आता है तो ये नंबर पर आप एक कॉल लगा करके फ़ोन करके आप अपना शिकायत दर्ज करवा सकते हैं, वहाँ से भी आपका शिकायत हो जाएगा। ठीक है, ये नंबर है। और नहीं तो आप आप अपने से करना चाहते हैं तो यहाँ पर आइए नीचे, देखिए लोक शिकायत निवारण कार्यालय। देखिए यहाँ पर ये जो वेबसाइट है, कुल परिवाद आठ लाख चालीस हज़ार नौ सौ बहत्तर परिवादी दर्ज है दर्ज है इसमें। और आप इसमें देख सकते हैं जो कितना आदमी का काम इसमें हो चुका है, उनका ए, उनका जो कंप्लेन जो किए थे, उनका काम जो हुआ है। पहले परिवाद कुल परिवाद था आठ लाख चालीस हज़ार नौ सौ बहत्तर और निष्पादन निष्पादित परिवाद मतलब निष्पादन जिसका हो चुका है उसका है सात लाख छियालीस हज़ार पाँच सौ अस्सी। इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो यह यह जो लोक शिकायत निवारण का वेबसाइट है यह कितना बढ़िया है। और यहाँ पर जो कंप्लेन करता है उसका काम अवश्य ही होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो चलिए अब बताते हैं आपको क्या करना है। आप कंप्लेन दर्ज करना चाहते हैं तो आपको पहले यहाँ पर नया परिवाद दर्ज करें। देखिए इस पर क्लिक कर देना है, नया परिवाद दर्ज करें, आपको सिंपल इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है, इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर को एंटर करना है। जो आपका मोबाइल नंबर है वह मोबाइल नंबर को यहाँ पर एंटर करना है। ठीक है, तो चलिए मोबाइल नंबर को फिल कर देते हैं। और मोबाइल नंबर को फिल करके उसके बाद में आपको कहाँ ये जनरेट ओटीपी पर क्लिक करना है। ठीक है, तो जनरेट ओटीपी पर क्लिक कर दिए। अब आपके आपके सामने मोबाइल पर एक मैसेज आएगा, ओटीपी भेजा जाएगा आपके मोबाइल पे। वह ओटीपी को आपको यहाँ पर फिल करना है। अभी नहीं आया है ओटीपी। ओटीपी देखिए ओटीपी आ गया है। यह ओटीपी को कॉपी करके और सिंपल आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है, ठीक है। पेस्ट करने के बाद में ये सबमिट पर क्लिक करना है। ये सबमिट पर क्लिक करते हैं। देखिए सबमिट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। आप देखिए यहाँ पर आप अपना परिवाद दर्ज कर सकते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे फर्स्ट में परिवादी का विवरण। आप व्यक्ति तीन गो इसमें है, तीन गो ऑप्शन है, जैसे व्यक्तिगत, समूह, संस्था। आप अकेले अगर परिवादी दर्ज करना चाहते हैं तो व्यक्तिगत पर क्लिक करें। अगर जैसे चार या पाँच या दस के सम दस आदमी का करना चाहते हैं तो समूह पर करें, या कोई संस्था के माध्यम से आप कंप्लेन करना चाहते हैं तो आप तीसरे नाम, तीसरे नंबर वाला पर संस्था पर क्लिक कर सकते हैं। तो आप अगर अकेले परिवादी हैं तो आप अपना ये व्यक्तिगत पर क्लिक कर रहने दीजिए। उसके बाद में यहाँ पर परिवादी का नाम फिल करना है, जैसे क्या नाम है, किसके नाम से आप फिल करना चाहते हैं तो उनका नाम दे दीजिए यहाँ पर। चलिए जल्दी जल्दी भर के बता देता हूँ। उसके बाद में ये हो गया। उसके बाद पिता का नाम इसमें फिल करना है, तो पिता का नाम इसमें फिल करके बताते हैं। उसके बाद है जैसे देखिए पिता का नाम फिल कर दिए हैं। उसके बाद यहाँ पर पूरा पता लिखना है, केवल हम बता देते हैं यहाँ पर पूरा पता को फिल करना है, ठीक है। यहाँ पर आप शहर या गांव को सिलेक्ट करना है, यहाँ पर शहर गांव को लिखिएगा। उसके बाद है आपको डाकघर को यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर राज्य को चयन करना है, आप किस राज्य से बिलोंग करते हैं और राज्य, राज्य को यहाँ पर चयन करना है, जो आपका राज्य है और राज्य को चयन, चयन कीजिए। उसके बाद है जिला को चयन कीजिए। उसके बाद है अनुमंडल को चयन कीजिए। उसके बाद प्रखंड को चयन कीजिए और उसके बाद थाना को यहाँ पर फिल करना है, ठीक है। थाना जो भी आपका है थाना को फिल करना है। उसके बाद ईमेल आईडी है तो दे दीजिए, अगर नहीं है तो उतना कंपलसरी नहीं है। ईमेल आईडी है तो दीजिए, नहीं तो छोड़ दीजिए, ठीक है। उसके बाद है आपको आधार कार्ड संख्या यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर जिस व्यक्ति का, जो व्यक्ति कंप्लेन कर रहे हैं उस व्यक्ति का यहाँ पर आधार कार्ड संख्या को फिल करना है। इसमें पिन कोड को फिल करना है, ठीक है। उसके बाद है लिंग, जैसे पुरुष है तो पुरुष, महिला है तो महिला, और तृतीय लिंग, जैसे कि जो आप परिवादी जो दर्ज कर रही हैं वो मेल है या फीमेल, उसका यहाँ पर महिला है तो महिला पर क्लिक कर, करें, कर दीजिए। उसके बाद में है यहाँ पर कार्यालय चयन करें, यहाँ पर लिखे या चयन करें, लिखे पर क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर चयन आप किस विभाग में, जैसे कि जे आप कंप्लेन करना चाहते हैं पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग विभाग या पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, भवन निर्माण विभाग या वाणिज्य सहकारिता, आपदा प्रबंधन, शिक्षा विभाग, आप किस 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 योजना के बारे में आप शिकायत करना चाहते हैं। जैसे खाद्य एवं उपभोक्ता एवं संरक्षण विभाग, ये जो हो गया आपका राशन कार्ड के लिए। तो आप राशन कार्ड के लिए अगर शिकायत करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक कीजिए, खाद्य एवं उपभोक्ता संरक्षण विभाग, ठीक है। उसके बाद में ये आपको पूछ रहा है कि ये क्या चीज़ से संभव मामला है, मतलब क्या मामला है इसमें, तो आपको राशन कार्ड से संबंधित मामला है तो आप यहाँ पर क्लिक कीजिए, ठीक है। उसके बाद है आप कहाँ पर कंप्लेन करना चाहते हैं, अनुमंडल पदाधिकारी के पास या प्रखंड विकास पद पदाधिकारी के पास, तो आप जो है प्रखंड तो प्रखंड, अनुमंडल है तो अनुमंडल पर कर दीजिए। उसके बाद है आप इसमें से ज़िला को सेलेक्ट कर लीजिए जो है। उसके बाद है यहाँ पर परिवादी परिवाद का संक्षिप्त विवरण, आप हिंदी में या इंग्लिश में दोनों यहाँ पर जो भी आपका संक्षिप्त विवरण है, जो जो भी शिकायत है यहाँ पर आप जैसे कोई एप्लीकेशन जैसे कोई लिखता है उसी प्रकार से आप हिंदी या इंग्लिश में दोनों में से किसी एक आप ए, कुछ संक्षिप्त विवरण आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं, यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। उसके बाद है मूल परिवाद की छाया प्रति, जैसे कि जे आपका कोई रिसीविंग उसीविंग जो होगा, जैसे आप कोई राशन कार्ड के लिए अप्लाई किए थे, आपका राशन कार्ड अभी तक नहीं बना है, उसका जो रिसीविंग है उसका वन एम बी में पीडीएफ में आपको कन्वर्ट करके यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जैसे यहाँ पर चूज फाइल पर सेलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद में क्या है, चूज फाइल में सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको जहाँ पर भी आपका फ़ोटो जो होगा वहाँ से आप ले सकते हैं। यहाँ पर जाइएगा, जहाँ पर आप रिसीविंग का पीडीएफ में कन्वर्ट किए हैं वो वो चीज़ यहाँ से आप ले सकते हैं जो भी है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर पूछ रहा है क्या परिवाद पहले भी किया गया था, अगर पहले भी आप शिकायत किए हैं तो हाँ पर क्लिक करें, अगर नहीं किए हैं तो नहीं पर रहने दीजिए, ठीक। उसके बाद है पहले से किए गए परिवाद पर जवाब प्राप्त है तो हाँ है तो है, नहीं है तो नहीं पर क्लिक कीजिए। उसके बाद कोई अन्य सूचना जिसका आवेदन में उल्लेख करना चाहें तो यहाँ पर उल्लेख कर सकते हैं और लास्ट में आप प्रीव्यू एंड सबमिट पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। यहाँ पर करते ही आपका परिवाद दर्ज हो जाएगा और आप एक स्टेप और आगे जाएगा और वहाँ पर कुछ दो स्टेप और जानकारी फिल करना है और फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देना है। इस प्रकार से आप शिकायत किसी भी डिपार्टमेंट में कर सकते हैं। तो इसी प्रकार से बिहार के, बिहार में किसी भी चीज़ का शिकायत आप कर सकते हैं। देखिए इस प्रकार से हो जाने के बाद आपका एक एक रिसीविंग की तरह पर आपको यहाँ से आपको प्राप्त होगा। ये अन्य संख्या जो होता है सत्रह अठारह डिजिट का, आप आपको वहाँ पर कॉपी करके और प्रिंट, कॉपी या प्रिंट करके आपको रख लेना है और आप उसको जांच जांच करने के लिए इसको बैक करते हैं। जो मेरा एप्लीकेशन जो है वो कहाँ कहाँ पर गया है, कौन कौन अफसर के पास गया है, तो आप यहाँ पर क्या कीजिएगा, देखिए नया परिवाद दर्ज करे पर क्लिक किए हैं, वहाँ पर से फॉर्म को फिल किए हैं। उसके बाद में आपको अन्य संख्या मिलेगा, अन्य संख्या यहाँ पर फिल करके और ये कैप्चा को यहाँ पर फिल करके यहाँ पर खोजे पर क्लिक कीजिएगा, आपका आपका उसमें बता दिया जाएगा जो आप, आपका जो एप्लीकेशन है कौन कौन अफसर के पास गया है। तो यहाँ पर अन्य संख्या डालिएगा और ये जो कैप्चा है U nine U capital E small U S capital I को यहाँ पर कैप्चा में फिल करके और यहाँ पर खोजे पे क्लिक कीजिएगा, आपको वहाँ पर पूरी जानकारी मिल जाएगा जो किस तारीख को आपको अनुमंडल या ब्लॉक में आपको ए, बुलाने का जो डेट दिए हैं वह डेट आपको यहाँ से पता चल जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से आप दर्ज कर सकते हैं अपना शिकायत। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा और साथ में बेल आइकन का भी बटन प्रेस कीजिए। Thank you. Vande Mataram.